हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी के अपने प्रिय चैनल पर। दोस्तों आपको बता दें जो अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पाकिस्तानी सर्जिकल स्ट्राइक पर बड़ा बयान दिया है। दोस्तों सीमा को अब ज्यादा सुरक्षित भी बताया है। बताएंगे बड़ी खबर इसी बीच आपको बताएंगे जहां आखिरकार Shahbaz Sharif को आ गई अकल, कहा भारत और pakistan व्यापार से होगा बड़ा फायदा, लेकिन दोस्तों रखी है एक शर्त, बताएंगे आपको क्या है वो शर्त दोस्तों। और इसी बीच बताएंगे जहां पर pakistan ने मांगी मदद तो सऊदी अरब, यूएई और चाइना ने मारा बहाना। जी हां दोस्तों, और साथ ही बताएंगे जहां भारत को दहलाने की फिराक में अलकायदा का अफगान समूह AQIS, इसके पास 180 से 400 आतंकी। जी हां दोस्तों, साथ ही आपको बताएंगे जहां आखिर INS Vikrant पर क्यों है चाइना की नजरें। जी हां दोस्तों, क्या डरता है बीजिंग, सबसे बड़ी खबर आपको बताएंगे। और बताएंगे इस दिन भाजपा में शामिल होंगे हार्दिक पटेल। साथ ही आपको बताएंगे जहां सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने कहा राहुल गांधी और अखिलेश यादव में ज्यादा फर्क नहीं। बताएंगे दोस्तों हर तरह की खबरें, तो आराम से बने रहेगा वीडियो के अंत तक। और अभी खबरों में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह मानते हैं दोस्तों कि मोदी जी है तो हर चीज मुमकिन है, भारतीय सेना है तो अपना देश गर्व से जी रहा है दोस्तों। और आपको भी भारतीय होने पर शान है और मानते हैं भारत देश नंबर 1 देश है और भारत की विदेश नीति सबसे बेस्ट और सबसे टॉप की है। तो इस वीडियो का भी कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। जी हां दोस्तों, तो चलते हैं पहली और सबसे बड़ी खबर की तरफ, जहां शिमला में बोले पीएम मोदी जी, कहा सर्जिकल स्ट्राइक पर देश को है गर्व, सीमा अब ज्यादा सुरक्षित। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सरकार के 8 साल पूरे होने पर कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है दोस्तों। इस सिलसिले में प्रधानमंत्री मोदी जी ने आज यानी मंगलवार को शिमला में गरीब कल्याण सम्मेलन में हिस्सा लेने के दौरान पीएम किसान सम्मान निधि की 11वीं किस्त भी जारी की। और इस अवसर पर पीएम मोदी जी ने कहा कि आज सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक का गर्व है, आज हमारी सीमा पहले से ज्यादा सुरक्षित है। उन्होंने देश की तरक्की का भी जिक्र करते हुए कहा कि आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। आज भारत में रिकॉर्ड विदेशी निवेश हो रहा है, आज भारत रिकॉर्ड एक्सपोर्ट कर रहा है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने शिमला में पीएम किसान सम्मान निधि की 11वीं किस्त जारी करने के बाद ये बात कही है दोस्तों। सर्जिकल स्ट्राइक का जिक्र करते हुए पीएम मोदी जी ने कहा कि देशवासियों की सुरक्षा और समृद्धि हमारा लक्ष्य है। 2014 से पहले देश की सुरक्षा को लेकर चिंताएं थी, आज सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक का गर्व है, आज हमारी सीमा पहले से ज्यादा सुरक्षित है। ऐसे में दोस्तों मोदी जी की बात का आप समर्थन करेंगे, comment में लिखकर जरूर बताइएगा। और आज का हमारा भारत और 2014 से पहले के भारत में क्या आप अंतर देखते हैं दोस्तों, बताइएगा जरूर। और क्या अंतर देखते हैं ये भी जरूर बताना मत भूलिएगा। चलते हैं अगली खबर की तरफ, जहां पर आखिर Shahbaz Sharif को आई अकल, अब कहा भारत और pakistan व्यापार से होगा फायदा, पर रखी है एक शर्त। जी हां दोस्तों, भारत और pakistan के बीच पर्दे के पीछे से बातचीत शुरू होने की खबरों के बीच दोस्तों पाकिस्तानी प्रधानमंत्री Shahbaz Sharif ने कहा है कि दोनों देशों को व्यापार से बड़ा आपसी लाभ हो सकता है। तुर्की की यात्रा से ठीक पहले दिए अपने बयान में Shahbaz Sharif ने कहा कि हम जानते हैं कि भारत के साथ अच्छे व्यापार रिश्ते करके हमें बड़ा फायदा हो सकता है। इसके बाद भी कंगाली की हालत से गुजर रहे pakistan के प्रधानमंत्री ने अकड़ दिखाते हुए कहा कि कश्मीर में अनुच्छेद 370 को बहाल किए बिना दोनों देशों के बीच व्यापार शुरू नहीं हो सकता। जी हां दोस्तों, Shahbaz Sharif ने कहा कि भारत की ओर से कश्मीर का विशेष दर्जा खत्म करने के बाद pakistan ने हिंदुस्तान के साथ व्यापार को बंद कर दिया। शरीफ ने कहा, हम जानते हैं कि भारत के साथ अच्छे व्यापार रिश्ते से हम बड़ा आर्थिक लाभ ले सकते हैं। इसके बाद भी कश्मीरी लोगों के कथित अत्याचार, जनसंख्या का ढांचा बदलने के प्रयासों, भारत की ओर से कश्मीरी जनता को अधिकार न देने से ये कल्पना करना कठिन है कि व्यापार के मोर्चे पर कोई प्रगति हो सकती है। जी हां दोस्तों, ऐसे में आपको बता दें दोस्तों कि pakistan ही भारत के साथ व्यापार करने की भी बात कह रहा है दोस्तों, और साथ में कह रहा है कि जब तक कश्मीर में 370 दोबारा से लागू नहीं होती है हम भारत के साथ व्यापार नहीं करेंगे। ऐसे में दोस्तों आपको बता दें कि भारत ने pakistan के साथ व्यापार शुरू करने की बात कभी भी नहीं कही है दोस्तों। pakistan ही दोहरी चाल और दो राय वाली बात करता नजर आ रहा है। व्यापार भी करने की बात कह रहा है और 370 भी लागू करने की बात कह रहा है, लेकिन भारत को इससे कुछ और कोई फर्क नहीं पड़ता दोस्तों, क्योंकि भारत ने व्यापार की कोई बात ही नहीं छेड़ी। और आपको बता दें दोस्तों, कश्मीर पर कोई भी रियायत देने के मूड में नहीं है अपनी भारत सरकार। जी हां दोस्तों, क्योंकि भारत के पास एक्सपोर्ट करने के लिए बहुत सारी कंट्रीज है दोस्तों, एक pakistan से ही भारत का घर नहीं चलने वाला। ऐसे में आपकी क्या राय होगी और मोदी सरकार को आप क्या सजेशन देना चाहेंगे दोस्तों Shahbaz Sharif की इस बयान को लेकर और jammu kashmir में 370 की बहाली को लेकर? जवाब जरूर दीजिएगा Shahbaz Sharif को, pakistan को। और इसी बीच दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। बढ़ते हैं अगली और बड़ी खबर की तरफ, जहां pakistan से सऊदी अरब, यूएई और चाइना ने झाड़ा पल्ला, आईएमएफ ने भी कड़ी शर्त रख दी। जी हां दोस्तों, pakistan ने मांगी सऊदी अरब, यूएई और चाइना से मदद, तो दोस्तों इन्होंने मार दिया बहाना। दरअसल निरंतर आर्थिक संकट में फंसते जा रहे pakistan की मदद से उसके दोस्तों ने भी पल्ला झाड़ लिया है। सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात और चीन से उसने आर्थिक मदद मांगी थी, लेकिन फिलहाल तीनों देशों ने उसे टरका दिया है। दोस्तों pakistan का विदेशी मुद्रा भंडार तेजी से घटता जा रहा है। विदेशी कर्ज के बोझ से दबी अर्थव्यवस्था व भारी महंगाई के कारण उसका पहले से बुरा हाल है। कर्ज देने में चीन, यूएई व सऊदी अरब की आनाकानी की बात खुद pakistan के वित्त मंत्री मिफ्ताह इस्माइल ने की है। जी हां, इस्माइल के अनुसार pakistan को कर्ज देने में उसके मित्र देश भी सतर्कता बरत रहे हैं।
एक मीडिया रिपोर्ट में इस्माइल के हवाले से कहा गया है कि वो मदद की गुहार लेकर सऊदी अरब और यूएई तो खुद गए थे, कुछ अन्य देशों से भी चर्चाएं की थी, लेकिन वे मदद को तैयार नहीं है। इन सभी देशों ने उन्हें सलाह दी है कि पहले वे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF से मदद लें, इसके बाद ही वे pakistan की मदद पर विचार करेंगे। चीन के एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने भी pakistan को कर्ज देने से इनकार कर दिया है। यदि वैश्विक वित्तीय संस्थाएं pakistan को कर्ज देंगी तो ही वो भी मदद करेगा। यानी कि दोस्तों अब pakistan का फिर श्रीलंका जैसा ही हाल होता दिखाई दे रहा है दोस्तों, और कुछ समय बाद pakistan की हालत बद से बदतर हो जाएगी दोस्तों। लेकिन ऐसे में ये कयास लगाए जा रहे हैं दोस्तों कि अगर pakistan का हाल बुरा हुआ तो भारत के लिए आतंकी हमले तेज हो सकते हैं। जी हां दोस्तों, फिलहाल जो खबर है वो हमने आपको बताया है दोस्तों। ऐसे में आपकी क्या राय होगी pakistan को लेकर बताइएगा जरूर। चलते हैं अगली खबर की तरफ, जहां पर भारत को दहलाने की फिराक में अलकायदा का अफगान समूह AQIS, इसके पास 180 से 400 आतंकी। जी हां दोस्तों, अलकायदा के सहायक और अफगानिस्तान में सक्रिय आतंकी गिरोह AQIS की नजरें भारत पर हैं दोस्तों। संयुक्त राष्ट्र ने अपनी ताजा रिपोर्ट में चेताते हुए बताया है कि AQIS ने मार्च 2020 में अपनी पत्रिका का नाम नवाए अफगान जिहाद से नवाए गजवाए हिंद कर दिया। इससे आतंकी गुट के भारत में गतिविधियां बढ़ाने का संकेत मिलता है। यूएन की प्रतिबंध निगरानी व विश्लेषण टीम की 13वीं रिपोर्ट के अनुसार AQIS Afghan में बिना शोर शराबे आतंकी गतिविधियों में जुटा हुआ है दोस्तों। इसके पास 180 से 400 आतंकी हैं। इनमें बांग्लादेश, म्यांमार, pakistan के नागरिक भी हैं। ये आतंकी गुट गजनी, हेलमंद, कंधार, निमरुज, पततिका, जबुल राज्यों में है। अक्टूबर 2015 में अमेरिका व अफगानिस्तान के कंधार में संयुक्त ऑपरेशन के बाद वे कमजोर तो हुए लेकिन खत्म नहीं। अब वित्तीय मदद ना मिलने से भी उनकी मुश्किलें बढ़ी हैं, इसलिए वो आक्रामक रुख नहीं दिखा पा रहे हैं। जी हां दोस्तों, और ऐसे में भारत को लेकर बड़ी ही ये चिंता का विषय है दोस्तों, जहां पर भारत को दहलाने की फिराक में है ये अलकायदा का अफगान समूह। जी हां, ऐसे में आपकी क्या राय होगी बताइएगा जरूर। लेकिन जिस प्रकार से मोदी जी ने और मोदी सरकार ने कहा है दोस्तों कि भारत हमारा पहले से ज्यादा स्ट्रांग है और हमारी जो बॉर्डर लाइन है वो काफी ज्यादा अब सुरक्षित है दोस्तों और एडवांस भी है, ऐसे में इनका भारत में घुसना और भारत में आतंकी हमले करना नामुमकिन है। जी हां दोस्तों, अगली खबर की बात करें जहां पर आखिर INS Vikrant पर क्यों है चीन की नजरें, क्या डरता है बीजिंग। दरअसल भारत और चीन के बीच 2 साल से अधिक से बॉर्डर पर गतिरोध बना हुआ है। दोनों देशों ने बॉर्डर पर सैनिकों की तैनाती में बढ़ोतरी जारी रखी है। इसके साथ ही दोनों देशों ने बॉर्डर पर हथियार जमा कर रहे हैं दोस्तों। इसी बीच चीनी सेना की नजर भारतीय नौसेना के INS Vikrant पर है। जी हां दोस्तों, पीपुल्स लिबरेशन आर्मी ने अपनी वेबसाइट पर भारतीय विमान वाहक पोत INS Vikrant के लॉन्च के बारे में एक लेख प्रमुखता से प्रकाशित किया है। कहा गया है दोस्तों इस लेख में कि INS Vikrant Bharat की दो महासागरों की रणनीति के कार्यान्वयन को बढ़ावा देगा। मौजूदा वक्त में भारत का एकमात्र एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रमादित्य भारत के पश्चिमी क्षेत्र में तैनात है। INS Vikrant के चालू होने के बाद से यह भारत के पूर्वी क्षेत्र में नियंत्रण को और मजबूत करेगा। इससे भारत अपनी पूर्वी रणनीति पर और मजबूती से काम कर सकेगा, जिससे दक्षिण पूर्व एशिया और एशिया प्रशांत में भारत के प्रभाव का विस्तार होगा। जी हां दोस्तों, ऐसे में आखिर क्यों है INS Vikrant पर चीन की नजरें दोस्तों, अब आप समझ ही गए होंगे, क्योंकि INS Vikrant जो है दोस्तों वो शायद चाइना के पास भी ऐसा विमान वाहक नहीं होगा। जी हां दोस्तों, अगली खबर की बात करें जहां अमेरिका की आपत्ति नजरअंदाज, सस्ते तेल के बाद भारत ने रशिया से किया एक और बड़ा सौदा। जी हां दोस्तों, यूक्रेन पर रूसी हमले के बीच उर्वरक की बढ़ती कीमतों ने भारत जैसे कृषि प्रधान देश की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। रशिया विश्व में उर्वरकों का बड़ा उत्पादक है और प्रतिबंधों के कारण अब वो वैश्विक बाजार में उर्वरक नहीं भेज पा रहा है, जिससे उर्वरक की कीमतों में बढ़ोतरी हुई है। इस बीच भारत के लिए राहत की बड़ी खबर यह है दोस्तों कि भारत ने रशिया से उर्वरकों की एक बड़ी आपूर्ति को अंतिम मंजूरी दे दी है। अधिकारियों के मुताबिक सालों तक चलने वाले इस आयात सौदे की बातचीत को अंतिम रूप दे दिया गया है। यूक्रेन पर हमले को लेकर रशिया पर प्रतिबंध लगे हैं, जिस कारण वो डॉलर में व्यापार नहीं कर पा रहा है। रूस से व्यापार को लेकर अमेरिका ने कई बार भारत को भी आगाह करने की कोशिश की है दोस्तों। हालांकि भारत ने साफ कर दिया है कि वो अपने हितों के अनुरूप ही विदेश नीति तय करेगा। पश्चिमी देशों के प्रतिबंधों की वजह से भारत रूस व्यापार के लिए वस्तु विनिमय प्रणाली अपना रहे हैं। इसके तहत भारत रूस से उर्वरक खरीदेगा, बदले में रूस को उसी मूल्य का चाय उद्योग के लिए कच्चा माल और ऑटो पार्ट्स दिया जाएगा। बहुत बड़ी खबर दोस्तों, और भारत के इस कदम की आप सराहना करेंगे या नहीं, हाँ या ना में जवाब जरूर दीजिएगा आप लोग दोस्तों। और ऐसे में जो कार्य भारत के लोगों के हित में होगा दोस्तों, मोदी सरकार ने कहा है वही कार्य और उसी के तहत हम अपनी विदेश नीति को तय करेंगे। अगर इसकी सराहना करते हैं तो मोदी है तो मुमकिन है कहना मत भूलिएगा। लॉन्ग लिव मोदी जी जरूर कह दीजिएगा आप लोग। चलते हैं अगली खबर की ओर, जहां 2 जून को भाजपा में शामिल होंगे हार्दिक पटेल। हाल ही में छोड़ा था कांग्रेस का हाथ। जी हां, गुजरात के पूर्व कांग्रेसी नेता हार्दिक पटेल ने भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने को लेकर बड़ा बयान दिया है दोस्तों। न्यूज एजेंसी ANI से हुई बातचीत में हार्दिक पटेल ने बताया है कि वो 2 जून को भाजपा में शामिल होंगे। पटेल ने 18 मई को कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। राज्य में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले उनका ये कदम कांग्रेस के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। जी हां दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता याग्नेश दवे ने बताया है कि हार्दिक पटेल 2 जून को पार्टी की सदस्यता लेंगे। वो गुजरात भाजपा अध्यक्ष CR Patil की मौजूदगी में भाजपा में शामिल होंगे। जी हां दोस्तों, दरअसल पिछले कई दिनों से कयास लगाए जा रहे थे कि हार्दिक पटेल भाजपा में शामिल हो सकते हैं, अब वो दिन आ ही गया। ऐसे में इनको कांग्रेचुलेशन एडवांस में जरूर कह दीजिएगा आप लोग दोस्तों। साथ ही अंतिम खबर की बात करें जहां अखिलेश के बयान पर सीएम योगी जी का तंज, कहा आप में और राहुल गांधी में ज्यादा फर्क नहीं है। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश विधानसभा में बजट पर बोलते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने नेता प्रतिपक्ष और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पर तंज कसा है। सीएम योगी जी ने कहा कि आप में और राहुल गांधी में ज्यादा फर्क नहीं है, बस एक फर्क है, राहुल देश के बाहर देश की बुराई करते हैं और आप प्रदेश के बाहर प्रदेश की बुराई करते हैं। गौरतलब है कि अखिलेश यादव ने कल को बजट यानी सोमवार को बजट पर बोलते हुए बेसिक शिक्षा पर सवाल उठाया था और आप अपने मुख्यमंत्रित्व कार्यकाल की एक घटना का जिक्र करते हुए कहा था कि मैं एक बार एक स्कूल में गया और बच्चे से पूछा कि मुझे जानते हो, बच्चे ने कहा हाँ आप राहुल गांधी हैं। अखिलेश यादव के इस बयान पर पूरा सदन ठहाके से गूंज उठा, जिसके बाद दोस्तों सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने इस पर पलटवार करते हुए कहा बच्चे भोले भाले होते हैं लेकिन मन के सच्चे होते हैं, जो बोला होगा वो बहुत सोच समझ कर ही बोला होगा। वैसे भी आप में और राहुल गांधी में बहुत ज्यादा फर्क नहीं है, बस एक फर्क है, राहुल देश के बाद बाहर देश की बुराई करते हैं और आप प्रदेश के बाहर प्रदेश की बुराई करते हैं। ऐसे में योगी जी की बात का क्या आप समर्थन करेंगे दोस्तों, comment में जरूर लिखकर बताइएगा। और अखिलेश यादव और राहुल गांधी में आप लोग क्या फर्क समझते हैं दोस्तों, या दोनों एक जैसे हैं? आपकी इच्छा है, आपकी क्या राय है बताइएगा जरूर। और ऐसे में दोस्तों ये थी अब तक की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूं दोस्तों बहुत अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी भी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को अभी अपने भाई बंधुओं में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के जरिए पूरे भारत में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। और अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। तो मिलते हैं आपसे अगली बड़ी खबर में दोस्तों, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद साथ देने के लिए, साथ बने रहने के लिए। और खबरों का सिलसिला लगातार हमारे चैनल पर जारी है, तो अपडेट रहना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगली बड़ी खबर का इंतजार करिएगा। हम मिलते हैं आपसे अगली बड़ी खबर में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत जय श्री राम, वंदे मातरम, हर हर महादेव।